दोस्तो आज हम आपको समुद्री नमक के बारे में बताएंगे इसके गुणों को जानकर आप समुद्री नमक खाना छोड़ देंगे अगर आप पहली बार हमारा लब्री टिप्स चैनल देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें हमारे घरों में पाया जाने वाला समुद्री नमक अलग किस्म से थयार होता और यह सेंध्र नमक को कोई बनाता नहीं है सेंधय नमक को कोई बनाता नहीं है ये नमक पूरी तरह से प्राकृतिक है ने सरगिक है जो कुदरत की एक अन्मोल भेट है हमारे लिए सेंधय नमक एक खनिज संपत्ती है जो पहाणों की ख़दानों में पाय जाती है ये हमारे हिमालय सिंग लाहोर में पाया जाता है और ये सबसे अधिक मात्रा में लाहोर पाकिस्तान में पाया जाता है इसलिए इसे लाहोरी नमक भी कहा जाता है अब जानते हैं कि इसे हम क्यों खाते हैं और इसका सेवन सफेद नमक से ज्यादा क्यों नहीं करते लोग ऐसा क्या हुआ इतिहास में जो घरों में 5-5 साल भरा रहता था अब इसे आपको खाने के लिए लेना पड़ रहा है और ये बड़ा आश्चरी की बात है अब हम सेधर नमक के फायदे जान लेते हैं इसके जसे वाख जाने नहीं करते हैं उस नमक का पोटेशियम ख्लो राइड का काम है उसको बाहर निकालने का शरीर को साफ और सुथरा रखेंगे का इस सेंधर नमक में 94 पोशक तत्व माइक्र नीूट्रेंट्रियंट होते हैं जिससे आप खरीदने के लिए जाएंगे तो आप के लिए वर्दान है ये पोशक तत्व आपको 130 बीमारियों से दूर रख सकते हैं इन में से 22 तत्व ऐसे हैं जो आपके शरीर के nutrition level को ठीक रखने में मदद करते हैं इसमें पाया जाने वाले में पोशक तत्व जो हैं उनका नाम है ये इतना शुद्ध नमक होता है कि आप इससे उपवास कर सकते हैं जिसे दैनिक उपयोग में लेने चाहिए इसके फैयादी इस प्रकार है इसके सेवन करने से आखों की रोशनी बढ़ने लगती है गर्ब धारन करने वाली महिलाओं को ताकत देता है मरदाना ताकत को बढ़ हो जाएंगे अगर आपको भूक न लगती हो जिस दिन भारी चीजों का सेवन करना है तब खाने से 10-15 मिनट पहले सिंधा नमक और आधा इंच अद्रक को चवा चवा कर खा लें आप दिखेंगे 10 मिनट के अंदर कोल कर भूक लगने लगेगी और पेट में अगर मरोड है गया साधी की तकलीफ है तो अगर आप इसका इस्तमाल करेंगे सिंधा नमक का तो थोड़े समय में ये ठीक हो जाएगा इससे आपकी पाचन शक्ती बढ़ेगी अगर आप थोड़े दिन लगतार इसका इस्तमाल करेंगे तो अगर आपको लो बीपी की शिकायत है तो आपक हाई बीपी की शिकायत एक से डिड़ महिने में ठीक हो जाएगी आपको एक और अश्र जनक बात बता दें सेंधह नमक को शरीर पर मलने से शरीर साफ हो जाता है चहरा दमक ने लगता है सेंधह नमक यूज करने से वसा यानकी फैट घटता है चरीर सुंदर सुडॉल होता है बीपी वालों के लिए एक वरदान है सेंधह नमक सेंधह नमक डेली रूटीन में इस्तमाल करने से एज़ा रिप्लेस्मेंट सफेद नमक के तो यह बीपी को इंट्रोल करने लगता है और यह जो साधा वाला नमक है यह एक जहर है इसमें शरीर के काम के मात्र थीन से चार ह मौजूद होते हैं जो लोगों को ना भी मिले तो किजन की दूसरी वस्तूओं से मिल सकते हैं इस समुदरी नमक में जो एक्स्टर आयोडीन मिला होता है वो बस सारी बीमारियों का कारण होता है शायद ही आपको पता हो कि नमक का काम जो होता है वो नमी को खीच लेना होता आपको पता हुआ कि पहले जो नमक आता था उसको खुला छोड़ दें तो गीला गीला हो जाता था मगर आज का नमक एक्स्ट्रा फ्री फ्लोइंग है जो कभी गीला नहीं होता क्योंकि इसमें जो नमी को आने वाले मिनरल थे वो हटा दिये गा है और नमी को सुकारने वाले केमिकल मिला हैं जो बहुत ही खतरनाक है जिसका नाम है अलमूनियम, सिलिकेट और पोटाशियम, आयोडेट ये दोनों ही केमिकल शरीर के बाहर नहीं निकल पाते क्योंकि ये बहुत ही हैवी होते हैं जिससे किड्नी, लिवर, फिल्टर नहीं कर पाते इसलिए BP, अटाक, परालेसिस, आंखों का ऑपरेशन, किड्नी फियल हो जाना, जॉइंट, पेन होना ऐसी बहुत सारी गंभीर बीमारिया हम लोगों को आजकर घेर रही है च्योंकि हम लोग सेंधे नमक का इस्तामाल करना चोड़कर, साधा नमक, ये जो समुद्री नमक है, उसका इस्तामाल कर रहे है आज से 80 साल पहले, सेंधा नमक भारत के हर घर में मटके मटके भर रहता था भारत में जब अंग्रेजों का सासन साथ तब ये हमारे पर रिसर्च कर रही थी भारती लोग इतने मजबूत और स्वस्त कैसे रहते हैं उनकी रिसर्च में पाए गया कि ये लोग सेंधा नमक खाते हैं, समुद्री नमक नहीं और अंग्रेजों का पता लग गया कि वो समुद्री नमक खाने के आदी हो चुके हैं, जिसके जानकारी उने हो गए तो उन्हों ने, यांग्रेजों ने सिर्फ इस सेंधे नमक को हमसे दूर करने के लिए बहुत बड़ी चालाखी किये थी कि इस सदी से पहले हम भारती सेंधे नमक की खाते थे, समुद्री नमक के बारे में हमें पता भी नहीं था मगर अंग्रेजों ने हमारे कान भरने शुरू किये कि समुद्री नमक खाने के लिए हमें उकसाने लगे क्योंकि इसमें आयोडीन होता है इससे घेंगरोग रुखता है ये कहने लगे ये भी सुनने माया गांधी जी के हाथो नमक का सत्यागरा कराके समुद्री नमक का टैक्स अटा दिया गया जिसका भारती को कोई भी काम नहीं था और वहां से 17 साल बाद 1947 में भारत से पाकिस्तान को अलग कर दिया गया जिसमें सिंधा नमक भारत से दूर हो गया हम कभी सेधन नमक खाते थे ये याद ही नहीं रहा किसी को बस यही करा रहा है दोस्तों कि सेधन नमक हम आज भी नहीं खा रहे हैं तो हमने आपको सारी जानकारी दे दिये ही कि सेधन नमक कितना ज्यादा पावरफुल कितना ज्यादा इस्तेमाल करने लायक है और आज से ही आप इस्तमाल करना शूरू करें, खासकर भी पी की पेशेंट आसा करना शूरू करें, उन्हें स्वास दलाब जरूर होगा, साधा नमक जहर है, ये बात समझ लें, और इसे वीडियो को जितना हो सके अपने फ्रेंड्स फैमली रिलेटिव्स में शेयर करना बिल करने बात